नमस्कार दोस्तों, अब हम आपको SMD stencil से पेस्टिंग करना सिखाएंगे। ये देखिए PCB, इसको इस तरह से लगाना है और ये SMD paste है, ये आपको मार्केट से मिल जाएगा। देखिए कैसे करते हैं इसको, ऐसे लगाना है और एक बार दोबारा से ऊपर जो पेस्ट पड़ा है उसको उठा लेना है। ये देखिए कितनी बढ़िया तरीके से हुआ है। दोस्तों ये जो हम SMD stencil में जो प्रिंटर इस्तेमाल कर रहे हैं, ये वाला प्रिंटर, इस प्रिंटर को मैं दूसरी वीडियो डाल दूंगा कैसे बनाते हैं इसको। इसको भी आप बहुत ही आसानी से बना सकते हैं, मात्र 250-300 रुपये का ये बन जाएगा घर में। क्या क्या पार्ट्स है वो भी आसानी से बाज़ार में आपको मिल जाएंगे, कोई भी दिक्कत नहीं होगी। आप देख लीजिए, ये स्टेंसिल्स ये है, ये प्रिंटर्स है इसका, देखिए ये जैसा कि आप देख सकते हैं। दोस्तों अब हम PCB के ऊपर SMD component रखने जा रहे हैं। देखिए SMD component कैसे रखे जाते हैं। जो जो कंपोनेंट हम इस पर रख रहे हैं वो मैं आपको पूरे इसकी रील दिखा दूंगा। देखिए इस तरह से आपको कंपोनेंट इसके ऊपर रखने हैं और हल्का सा प्रेस करना है ऊपर चिमटे से बस। ये 1206 पैकेज की रेजिस्टेंस है। एक बार आप माउंटिंग का काम शुरू करेंगे तो आपको आदत हो जाएगी कंपोनेंट रखने की और आपकी स्पीड भी बढ़ जाएगी।
मैं आपको रील दिखाता हूँ। देखिए इस प्रकार की कुछ रील होती हैं SMD कंपोनेंटों की। इनके पैकेजेस जो होते हैं उसके ऊपर लिखा रहता है। देखिए वैल्यू, पैकेज वगैरह मेंशन होते हैं यहाँ पे। ये देखिए सिग्नल डायोड है, 4148 है। ये SMD resistance है 1 मेगा ओम। ये M7 diode है जिसे हम चार्जर शायद भी बोलते हैं। आप चाहे तो इन कंपोनेंटों को रखने के लिए जितने भी कंपोनेंट आप यूज़ करेंगे SMD के लिए, उनके लिए आप छोटे छोटे डिब्बीज बना सकते हैं या कोई ट्रे ले सकते हैं छोटी सी। कई आती है मल्टी ट्रेज आती हैं, इसमें आप एक ट्रे के अंदर ही काफ़ी सारे बॉक्सेस बने होते हैं, उसके अंदर आप अपने कंपोनेंट रख सकते हैं और इजीली पिक एंड प्लेस कर सकते हैं। इसमें ये वाली चिमटी लेनी है। ये चिमटी भी मैं आपको दिखा देता हूँ कैसी है। ये चिमटी है, इस तरह की चिमटी लेनी है आपको। ये भी आपको बाज़ार से आसानी से मिल जाएगी, इलेक्ट्रॉनिक्स मार्केट से। तो इस प्रकार SMD component लगाए जाते हैं PCB के ऊपर।